नमस्कार, मैं हूं नौशीन, बिग न्यूज में आप सभी का स्वागत है। सरायकेला खरसावां जिला के गमरिया थाना पुलिस ने पश्चिमी सिंहभूम जिला के मनोहरपुर निवासी समीर छल की हत्या के आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है।
पुलिस की गिरफ्त में आए अपराधियों का नाम पदमलोचन सिंह और पंचानन सिंह बताया जा रहा है। पुलिस ने इनके पास से हत्या में प्रयुक्त चाकू, मोटरसाइकिल, मृतक का मोबाइल और दोनों अपराध कर्मियों का मोबाइल बरामद किया है। इसकी जानकारी देते हुए सरायकेला एसडीपीओ हरविंदर सिंह ने बताया कि बीते 31 जनवरी को मृतक की मां अन्ना देवी का लिखित आवेदन मिला था। इसमें उन्होंने अपने बेटे के अपहरण की आशंका जताई थी। उन्होंने बताया कि मृतक ने निमडी के पूर्णापानी निवासी पदमलोचन सिंह सरदार को नौकरी लगाने के नाम पर नौ लाख बीस हजार रुपये दिया था। मामले की जानकारी देते हुए एसडीपीओ ने बताया कि पदमलोचन सिंह सरदार को पूछताछ के लिए गमरिया थाना लाया गया। पदमलोचन सिंह से पूछताछ के क्रम में इसने अपना अपराध स्वीकार किया और बताया कि पंचानन सिंह ने वरुण सिंह के साथ मिलकर समीर छल की हत्या करने की बात को स्वीकार किया। उन्होंने बताया कि 29 जनवरी को पदमलोचन सिंह, पंचानन सिंह, वरुण सिंह एवं समीर छल के साथ डांगडुक मेला घूमने दो मोटरसाइकिल से गया था। मेला में समीर को हड़िया और शराब पिला दिया। पंचानन मेला से दो चाकू खरीदकर बैग में रख लिया और एक मोटरसाइकिल पर पंचानन, वरुण और समीर बैठ गया और दूसरे मोटरसाइकिल पर पदमलोचन बैठकर मेला से लौट रहा था। लौटने के क्रम में पूर्व नियोजित प्लान के तहत भादुडीह जंगल में सुनसान स्थान पर मोटरसाइकिल रोक दिया और रोड किनारे सुनसान स्थान पर समीर छल का गला दबाने लगा। हल्ला करने पर ये लोग समीर छल को जंगल के अंदर ले जाकर उसके सर को धड़ से अलग कर दिया। समीर के जूते एवं चाकू को वहीं जंगल में फेंक दिया। समीर छल के शरीर से सारे कपड़े उतार दिया और समीर छल का कपड़ा, मोजा, पर्स, हेलमेट और चाकू को बैग में रख लिया और मोटरसाइकिल से वहां से करीब छः किलोमीटर आगे सतनाला के पास खाई में समीर के कटे सर और हेलमेट को फेंक दिया।
आज के लिए बस इतना ही। बिग न्यूज के पूरे टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।